जब भी कुछ हल्का खाने का मन करता है ना तो दिमाग में आता है suji upma. बहुत ही ज़्यादा tasty होता है और सबसे बड़ी बात कि बहुत ही कम ऑयल में बनता है, tasty होता है, वेट लॉस होता है, हेल्दी होता है और फटाफट से बन जाता है और सबसे बड़ी बात इसमें ढेर सारी वेजेस होती हैं। तो चलिए आज बनाते हैं suji upma. मैं तो बना ही रही थी तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों के साथ भी सूजा, सूजी उस उपमा की recipe <laughs> शेयर करती हूँ क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पर देखिए मुझे जितना उपमा बनाना है ना, मैंने उस अकॉर्डिंग सूजी ले ली है। लगभग डेढ़ कटोरी मैंने सूजी ली हुई है। सूजी को, सूजी बिल्कुल साफ़ है लेकिन मैं इसको फिर भी एक बार अच्छे से चलनी से छान लेती हूँ ताकि कोई भी डाउट ना रहे। और ये देखिए सूजी को बिल्कुल धीमी आंच में भूनना है क्योंकि इसको भी बिल्कुल भी गोल्डन ब्राउन नहीं होने देना है। धीमी आंच में मैंने इसको भूना है ताकि ये बिल्कुल भी गोल्डन ब्राउन ना हो और ये बहुत अच्छे से भुन जाए। तो यहाँ पर देखिए सूजी अच्छे से भुन गई थी तो मैंने सूजी को ट्रांसफ़र कर लिया है अलग प्लेट में और यहाँ कढ़ाई में मैंने ले लिया है ऑयल और इसी ऑयल में बनाएंगे हम suji upma. तो सबसे पहले तो इसमें हम फ्राई कर लेंगे मूंगफली के दाने। suji upma में मूंगफली के दाने तो गज़ब का स्वाद लाते हैं और मूंगफली के बिना suji upma हो या सेवई उपमा हो मुझे नहीं अच्छा लगता है। पोहा, suji upma, नमकीन जवे, सेवइयाँ, ये सब मुझे मूंगफली के दानों से ही पसंद आती है। तो दाने भी अच्छे से भुन गए हैं और ये सारी चीज़ें मैंने धीमी आंच में ही भूनी है। अब यहाँ पर देखिए थोड़े से ही ऑयल में मैंने ऐड कर दिया है सरसों के दाने, मस्टर्ड सीड और इसमें मैंने ढेर सारा करी पत्ता ऐड कर दिया है। ये है चने की और उड़द की दाल, इसको मैंने भिगो दिया था लगभग आधे घंटे पौन घंटे पहले। आप चाहें तो ऐसे ही डाल सकते हैं, पर मैंने इसलिए भिगो दिया था ताकि ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। अब यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो दाने ऐड किए हैं दाल के, चने की दाल और उड़द, इनको बहुत अच्छे से भून लेंगे ताकि ये कहीं से भी कच्ची ना रह जाए और ये बहुत अच्छे से भींग चुकी है। और उपमा में ये तो डालना कंपलसरी है, बहुत ही ज़रूरी है, इसके बिना तो उपमा में उपमा वाली बात ही नहीं आती है। हालांकि जब कभी नहीं होता है तो मैं ऐसे भी बना लेती हूँ, लेकिन इसको ऐड करने के बाद में ना उपमा बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। अब यहाँ पर दालें अच्छे से भुन गई हैं तो मैंने ऐड कर दिया है प्याज और हरी मिर्च, क्योंकि पोहा में लाल मिर्च वगैरह तो ऐड नहीं करनी होती है, तो हरी मिर्च से ही थोड़ा सा चटपटा कर लेते हैं। बाकी जैसा आपको खाना है मसाले डाल के या जिस तरह से भी, वो आपकी चॉइस है। फ़िलहाल मैं ज़्यादातर ब्रेकफास्ट में मसाले ऐड ही नहीं करती हूँ। प्याज को गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, सौटी करना है। और उसके बाद इसमें मैंने यहाँ पर ऐड कर दी गाजर, कैप्सिकम, बिल्कुल बारीक चॉप करके मैंने रखी हुई थी। इनको ऐड करने के बाद में इसमें ऐड कर देंगे वाइट सॉल्ट, नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड करने के बाद में इनको धीमी आंच में कुक होने के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि उपमा में सब्जियां कुक होनी चाहिए। जैसे हम लोग पुलाव बनाते हैं या फिर फ्राइड राइस बनाते हैं तो उसमें थोड़ा सा ना ट्वेंटी थर्टी परसेंट सब्जियाँ क्रंची रखने के लिए कुक नहीं करते हैं, लेकिन इसमें कुक करना ज़रूरी होता है। और ये देखिए नमक के साथ में यहाँ पर मैं सिर्फ ऐड करूँगी मैजिक मसाला मैगी का, और फर्स्ट टाइम मैंने ऐड किया हुआ है ताकि देखती हूँ कैसा स्वाद आता है। फ़िलहाल अच्छा बना हुआ था, tasty बना हुआ था। तो यहाँ पर देखिए सब्जियाँ भी कुक हो गई हैं, मैंने इसमें मैजिक मसाला भी ऐड कर दिया है, नमक ऐड कर चुकी हूँ। अब यहाँ पर सब्ज़ी भी कुक हो चुकी हैं। अब क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे पानी। हमने डेढ़ कटोरी पानी लिया था तो इसलिए हम यहाँ पर ऐड करेंगे करीब चार कटोरी पानी, चार साढ़े चार कटोरी पानी ऐड कर देंगे। जिस कटोरी से मैंने सूजी मेज़रमेंट की थी ना, उसी कटोरी से मैं पानी भी लूँगी। लगभग साढ़े चार कटोरी पानी लिया है। अभी मैंने चार कटोरी ऐड किया है, लेकिन सूजी ऐड करने के बाद मुझे लगा कि पानी कम है, सूजी टाइट हो रही है, तो मैंने आधा कटोरी पानी और ऐड कर दिया था। यहाँ पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे और उसके बाद इसमें हम जब पानी गर्म हो जाएगा तो इसमें हम ऐड कर देंगे सूजी। आप चाहे तो पहले सूजी मिला लीजिए, बाद में पानी ऐड कर दीजिए, पर मैं इस तरह से बनाती हूँ। सूजी ऐड कर दी है और अब इसको बहुत अच्छे से चलाएंगे। गैस की फ्लेम को लो कर लेंगे क्योंकि जैसे ही सूजी पानी में जाएगी तो पानी तो गर्म है ना, तो सूजी एकदम से गाढ़ी होने लगेगी। तो इसीलिए ध्यान रहे कि गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर लें। ये छोटी-छोटी बातें रहती हैं, छोटी-छोटी सी टिप्स रहती हैं जिन्हें हमें याद रखना पड़ता है और जिससे हमारा खाना स्वादिष्ट भी बनता है। अब यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर दो बड़े चम्मच देसी घी ऐड कर रही हूँ। सूजी का हलवा हो या सूजी का उपमा हो, भाई देसी घी के बिना तो मेरा काम नहीं चलता है। आप चाहे तो बटर ऐड कर सकते, पर मुझे तो देसी घी की खुशबू जो आती है ना आ, सूजी में, बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है, आ, अच्छी लगती है। और मैंने यहाँ पर आधा नींबू भी ऐड कर दिया है और इसको धीमी आंच में ही ऐसे भूनते रहेंगे और सूजी बहुत अच्छे से फूल फूल के आ, हमारी जो है ना उपमा बनता रहेगा। मूंगफली के दाने भी ऐड कर दिए हैं और अभी आप देखिए ये जो उपमा है ना अपने आप पूरी कढ़ाई छोड़ देगा। धीमी आंच में मैं इसको लगभग भूनती रहूँगी, चलाती रहूँगी। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट हमारा उपमा बनकर तैयार हुआ है। अभी मैं आगे दिखाऊंगी कि मैंने किस तरह से उपमा की प्लेट लगाई हुई थी, वो भी मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी। ये suji upma बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है और tasty भी होता है। कुछ लोगों को सूजी के आइटम नहीं पसंद हैं, आ, मतलब उपमा तो बिल्कुल नहीं पसंद है, लेकिन भैया हमको तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पर देखिए मैं सूजी <laughs> किस तरह से सर्व कर रही हूँ। थोड़ा सा ऐसे ही दिमाग में खुराफात आ गई तो मैंने कहा ट्राई करते हैं। तो मैंने एक कटोरी ली है, कटोरी में दो करी पत्ते रखे हैं, थोड़ा धनिया ऐड कर दिया है और मूंगफली के दाने इस तरह से रख दे रही हूँ।
उसके बाद इसी कटोरी में मैं सूजी का जो उपमा है ना, उसको अच्छे से फिल कर दूँगी। ऐसी मेरे दिमाग में ये शरारत सूजी और मैं चाहती तो ऊपर से भी रख सकती थी, लेकिन मैंने कहा चलो आज कुछ नया ट्राई करते हैं। <laughs> तो बस छोटी मोटी शरारत चल जाती है दिमाग में। अच्छे से फिल कर देंगे suji upma और उसके बाद प्लेट को इस तरह से रखेंगे और बाउल को पलट देंगे। ये रहा हमारा yummy yummy delicious suji upma. ये देखिए, है ना कितना बढ़िया लग रहा है, एकदम डिलीशियस ज़बरदस्त। तो ये वाली जो टेक्नोलॉजी है मैंने इसीलिए की हुई थी, थोड़ा सा ना ये देखने में अच्छा लगेगा। आप ऊपर से भी रख सकते हैं तो भी बहुत अच्छा लगेगा। तो ये रहा हमारा आज का हेल्दी tasty और वेट लॉस suji upma की recipe. चलिए अब मैं इसको आप आपको इसकी एक बाइट कर कर के दिखाती हूँ। ये देखिए, और आप इसमें चाहे तो काजू भी ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं ऐड किए हुए थे क्योंकि मुझे काजू नहीं पसंद है suji upma में। मूंगफली के दाने मेरे लिए बहुत ज़रूरी हैं जो कि मैंने ऐड कर दिए हैं। तो ये रही इसकी फ़र्स्ट बाइट। आप लोग भी आ जाइए खाने के लिए और खा के बताइए कैसा लग रहा है। tasty लग रहा हो तो फटाफट से जाइए और लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपना प्यार और अपना सपोर्ट दीजिए। Bye bye, Radhe Radhe.